स्टूडेंट, इस वीडियो में हम number magic mathematics text book class eight chapter number five B exercise के क्वेश्चनों के SOLUTION और उनके आंसर देखेंगे। फाइव बी में आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस थर्टीन है, जिसका हम एक एक करके SOLUTION और आंसर देखेंगे। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपको जो दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है the breadth of a rectangle is five centimetre and each of the diagonal measure thirteen centimetre, find its length. आपको यहाँ पर एक वैल्यू दी हुई है ब्रेथ और आपको डायगोनल दिया हुआ है और आपसे पूछा गया है कि लेंथ क्या है। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं breadth of rectangle is five, diagonal measurement thirteen centimetre, find its length. Let the length be x, length हमने मान लिया एक्स है। हम जानते हैं कि जो हमारा डायगोनल होता है और रेक्टेंगल होता है, इसमें क्या होता है नाइन्टी डिग्री का एक एंगल बनता है। ये हमारा नाइन्टी डिग्री का एंगल बनता है। तो यहाँ पे हम सीधे पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। पाइथागोरस प्रमेय में क्या होता है, जो आपका हाइपोटेनियस होता है उसका स्क्वायर इक्वल टू लेंथ का जो होता है आपका उसका वर्ग प्लस जो आपका होता है उसका वर्ग, इन दोनों का जो होता है स्क्वायर आपका एडिशन होता है। तो यहाँ पे हमारे पास में डी बी दिया हुआ है डायगोनल, जिसकी वैल्यू दी हुई है थर्टीन, डी सी हम फाइंड करना है तो एक्स लेंगे, सी बी हमारे पास फाइव है तो फाइव का स्क्वायर, यहाँ से x square equal to one sixty nine minus twenty five, square minus किया तो यहाँ पे हमारे पास में आया वन फोर्टी फोर। अब स्क्वायर को हमको रिमूव करना है तो स्क्वायर रूट लेंगे, तो x equal to one forty four square root, तो एक्स की वैल्यू वन फोर्टी फोर हमारा ट्वेल्व का स्क्वायर होता है, तो twelve multiply twelve, it means x की वैल्यू कितनी आई आपके twelve. Hence the length of the rectangle is twelve centimetre. Second question देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में आपको दिया था side of rectangle are in a ratio, find side of perimeter twenty centimetre. जैसे कि एक क्वेश्चन हमारा लास्ट EXERCISE में भी आया था फाइव ए में, वैसा ही इसको सॉल्व करना है। ब्रेथ को आप ले लीजिए और लेंथ को ले लीजिए, तो आपकी लेंथ हो गई टू एक्स, ब्रेथ आपकी थ्री एक्स, पैरामीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर दिया हुआ है। पैरामीटर का आपने फॉर्मूला लगाया two L plus B equal to twenty, यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड की तो एक्स की वैल्यू कितनी आई आपकी two, it means length two x है तो two multiply two four centimetre and breadth three x है तो एक्स की वैल्यू रखने पे सिक्स सेंटीमीटर। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे। ये फाइव नहीं है, ये सिक्स है, इसको अच्छे से देखिएगा। फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ जाते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया हुआ है in figure true rectangle T R U, ये आपके पॉइंट्स की वैल्यू है, ठीक है, साइड की value. Whose diagonal meet O fix if O R three x plus two and O T four x minus three. अब यहाँ पे रेक्टेंगल का डायगोनल मीट ओ, तो यहाँ पे क्या होता है, जो आपके जो रेक्टेंगल होते हैं जो कट करते हैं वो क्या होते हैं, सारे इक्वल होती हैं, ठीक है, इक्वल होते हैं। तो O R plus O R equal to O T लेंगे। यहाँ से एक्स की वैल्यू ओ आर और ओ टी की वैल्यू हमने पुट की three x plus two four x minus three, यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारी क्या आई फाइव।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया हुआ है, in the given rectangle A B C D B P is equal to B C, what is the measurement of angle P C D. Angle P C D का निकालना है। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि गिवन है हमारे पास बी पी और बी सी, फाइंड करना है पी सी डी। आइसोसेलेस ट्रायंगल है where angle B right angle होगा हमारा, तो यहाँ पर हम पुट करेंगे पी बी सी में तीनों, मतलब sum of all the angle of triangle is 180 degree. हमारे पास में दो एंगल्स यहाँ पे इक्वल हैं और वन एंगल 90 डिग्री दिया हुआ है। इसको सॉल्व करेंगे तो two B C P equal to 90 degree, B C P equal to 90 upon two, it means 45 degree. ये 45 आ गया हमारे पास में। अब यहाँ पे डी सी बी जो एंगल है, डी सी बी, ये एंगल जो हमारे पास में, ये क्या है, दो एंगल का सम है। आप देख रहे होंगे जो आपका डी सी बी है ये टू एंगल्स का सम है, जिसमें आपका पहला एंगल हो गया बी सी पी यहाँ का और दूसरा हो गया पी सी डी, ये आपके दो एंगल्स का सम हो गया। यहाँ पे हमने बी सी पी निकाला है, आप देख रहे होंगे बी सी पी ये वाला एंगल निकाला हमने 45 डिग्री। तो यहाँ पे हमारा डी क्या है, ये 90 डिग्री हो गया, ये टोटल 90 डिग्री का होगा क्योंकि ये रेक्टेंगल दिया हुआ है तो 90 डिग्री हुआ। तो यहाँ पे हमने क्या किया, 90 माइनस 45, it means P C D जो है वो आपका कितने डिग्री का है, 45 डिग्री का। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 दिया हुआ है, in a figure P Q R S is a rectangle and its diagonal P R and Q R intersect at O. P O Q equal to 110, find the measure of P Q O, P S Q O R S. चलिए देखते हैं गिवन जो हमको दिया है। सबसे पहले हमने गिवन लिया, रेक्टेंगल है, एक एंगल दिया हुआ है और डायगोनल मीट कर रहे हैं पॉइंट पे, फाइंड करना है P Q O, P S Q, O R S. चलिए केस वन, केस वन में ले लेते हैं S O Q is a linear pair and opposite angles, then S O R equal to P O Q. यहाँ पे एस ओ आर हमारा कितना दिया हुआ है 110, तो पी ओ क्यू भी कितना हो गया 110। P Q O equal to O P Q, ये हमारे क्या हैं, अपोजिट एंगल्स हैं, ये हो गए। अब हम ट्रायंगल ले रहे हैं पी ओ क्यू। अब हमारे पास में कुछ वैल्यूज आ गई तो हम ट्रायंगल लेके चलेंगे जिसमें P Q O plus P O Q plus O P Q equal to 180 degree. P Q O हमारे पास में एक एंगल दिया है पी ओ क्यू, ये एंगल की वैल्यू दी हुई है 110, और जो पी क्यू ओ है यहाँ पे आप देख रहे होंगे पी क्यू ओ और ओ पी क्यू ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं। तो यहाँ पे हम एक साइड ले लेंगे तो पी क्यू ओ, हमको क्यों पी क्यू ओ की फाइंड करना है, इसलिए हम क्या लिखेंगे पी क्यू ओ। तो 110 को 180 में से माइनस करेंगे तो 170 आएगा और पी क्यू ओ 2 टाइम्स हो गया हमारे पास में, तो ये 170 को डिवाइड कर देंगे 2 से तो कितना आ जाएगा 35 डिग्री। अब पी क्यू एस, अब हम पी क्यू एस एंगल ले रहे हैं जिसमें पी क्यू एस में हम देख रहे हैं पी क्यू एस हमारा कितना है 35 degree, Q P S, Q P S हमारा कितना हो जाएगा ये वाला angle 90 degree plus P S Q. तो हमारे पास में दो एंगल्स हो गए, तीसरा एंगल पी एस क्यू निकाल लेंगे तो 180 डिग्री माइनस 125 तो हमारा कितना आ जाएगा 55।
आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि पहला एंगल आपका कितना आ गया, P Q O thirty five, P S Q twenty two, दो एंगल हो गए। तीसरा angle O R S, O R S, तो यहाँ पे ओ आर एस आपको निकालना है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे एस ओ आर कितना दिया है, एस ओ आर आपका वन वन जीरो डिग्री दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, एक एंगल ये हो गया। तो आप इसमें से फाइंड कर सकते हैं तीसरा एंगल, क्योंकि आपका ये जो क्यू एंगल है इसकी जो वैल्यू है वही इसकी वैल्यू होगी। आप इसमें ट्रायंगल का सम लगाइए और इसको फाइंड कर सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं हम। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ है, फिगर दिया हुआ है, रेक्टेंगल है, डायगोनल इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ई सी डी की वैल्यू दी हुई है, आपको मेजरमेंट निकालना है ए ओ बी के एंगल्स का। चलिए देखते हैं, गिवन है और फाइंड करना है O A B, B O A, A B O. चलिए लेते हैं D C O, D C O plus D C E, ये आपके ये दिया हुआ है वन एट्टी डिग्री, यहाँ पे डी सी ई की वैल्यू दी हुई है वन फोर्टी, तो हमारी डी सी ओ की वैल्यू क्या आ गई, जो इंटीरियर एंगल है उसकी वैल्यू कितनी आएगी, वन एट्टी में से वन फोर्टी माइनस होगा तो फोर्टी डिग्री। चलिए डायगोनल की आ गई। अब we know rectangle is bisect each other and they are equal. अब जब रेक्टेंगल के जो डायगोनल है इंटरसेक्ट करते हैं तो उनके जो भी लाइंस होती हैं वो क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। चलिए आ जाते हैं O D C equal to O C R और D C O equal to O D C, तो ये कितने हो गए आपके फोर्टी डिग्री। अब O D C, O D C equal to O A B, यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो आपका O D C, O D C ये आपका एंगल बन रहा है, ओ डी सी ये आपका जो एंगल है ये किसके इक्वल हो गया, O A B, O A B, ये आपके एंगल इक्वल हो गए, तो ये 40 डिग्री का हो गया। Sum of triangles are, sum of triangle नहीं, sum of angle of triangle is 180 degree. यहाँ पे हमने ए ओ बी लिया, ए ओ बी में हमने तीनों एंगल्स को पुट किया, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि सारे जो एंगल्स हैं वो दो एंगल्स तो हमारे पास 40 40 डिग्री आ गए। ए ओ बी के हम यहाँ से फाइंड करेंगे, बी ओ ए हमारा 40 है, ओ बी ए हमारा 40 है, 180 डिग्री माइनस करेंगे तो कितनी वैल्यू आएगी, 100। It means O A B की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, 40 डिग्री, बी ओ की वैल्यू क्या आ गई 40 और ए ओ बी की वैल्यू 100 डिग्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number seven. Question number seven में आपको गिवन दिया है सी ई बी पैरेलल वो ratio E C D three ratio two, ये हो गया। चलिए अब फाइंड करना है ई सी बी और ए ई सी की वैल्यू। अब हमारे पास में corresponding angle A E C equal to D C F ये दिया हुआ है, ए सी ई कितना हो गया यहाँ पे 126, दो एंगल्स आपके इक्वल हो गए तो आपका ए सी ई कितना आ गया 126 आ गया। अब E C F is a straight line, E C F क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है जिसमें D C F equal to D C E is equal to E C F.
तो आपका स्ट्रेट लाइन की प्रॉपर्टी में 180 डिग्री होता है और यहाँ पे 126 आपके पास आ गया है और आपको निकालना है डी सी ई। तो यहाँ पे डी सी ई निकालेंगे तो 180 माइनस 126 इक्वल टू 54, तो आपका डी सी ई कितना आ गया 54। अब यहाँ पे हमने डी सी ई तो निकाल लिया 54, लेकिन हमको फाइंड क्या करना था ई सी बी। तो अब यहाँ पे देखिए जो आपका डी सी बी है, डी सी बी है वो दो एंगल्स का सम है, D C E plus D C E plus E C B, ये आपके दो एंगल्स, ये दो एंगल्स का सम है, और डी सी बी या बी सी डी। तो यहाँ पे आप 54 इक्वल टू ई सी बी। अब आप जानते हैं कि जो रेक्टेंगल होता है उसके जो फोर्थ एंगल होते हैं, चारों एंगल कितने कितने डिग्री के होते हैं 90। तो डी सी बी हमने क्या किया, रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी से रखा। डी सी ई हमने निकाला 54 डिग्री, यहाँ से ई सी बी की वैल्यू निकालेंगे हम तो कितनी आएगी 36 डिग्री। इट मीन्स आपका ए ई सी की वैल्यू 126 एंड ई सी बी की वैल्यू 36 डिग्री। ये आपके दोनों क्या आ गए, एंगल्स के आ गए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 में हमारे पास में गिवन दिया हुआ है पी ई थ्री एक्स और P U two X plus three. अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि रैम्बस दिया हुआ है, प्रॉपर्टी से रैम्बस की प्रॉपर्टी आपने रीड की होगी, तो चारों साइड्स की होती हैं वो इक्वल होती हैं। तो P E equal to P U, यहाँ पे three X equal to two X plus three, solve करेंगे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी 60। तो अब पी ई कितना है थ्री एक्स है, तो आपने यहाँ पे वैल्यू पुट किया एक्स की 6, तो आपका कितना हो जाएगा 18 सेंटीमीटर। पी यू आपका एक्स टू प्लस थ्री है, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा 18 सेंटीमीटर, टू मल्टीप्लाई नाइन 18 सेंटीमीटर। आप देख रहे होंगे कि दोनों की वैल्यू जो आ रही है वो सेम सेम आ रही है, 18 सेंटीमीटर 18 सेंटीमीटर। चलिए क्वेश्चन 9 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन 9 में आपको क्या दिया हुआ है, S A F E is a rhombus, rhombus दिया हुआ है, ओ ए दिया है 12 सेंटीमीटर, ओ एफ 9 सेंटीमीटर। आपको एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी है। चलिए आ जाते हैं। And a rhombus diagonal bisect each other, जब डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर को तो क्या होता है, वो दोनों इक्वल होते हैं। ध्यान रखिएगा, बाइसेक्ट करते हैं तो इक्वल होते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो डायग्राम ही देख लीजिए, बाइसेक्ट कर रहे हैं तो इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे जो आपका ओ ए ट्वेल्व सेंटीमीटर है वही आपका ओ ई ये भी 12 सेंटीमीटर हो जाएगा। एस ओ एक्स एस है ये 9 सेंटीमीटर है तो ये भी कितना हो जाएगा 9 सेंटीमीटर। तो प्रॉपर्टी का यूज़ करके आपने x की वैल्यू 9 सेंटीमीटर फाइंड कर ली और y की वैल्यू 12 सेंटीमीटर फाइंड कर ली। अब आपके पास में जो बचा z, अब आपको फाइंड करना है z, ठीक है। चलिए आप देख लेते हैं अब z कैसे फाइंड करेंगे। दो वैल्यू तो हमने निकाल ली है, तो z फाइंड करने के लिए आप देख, देखे होंगे कि O ई एफ, ये आपका एक ट्रायंगल है। ये क्या बन रहा है, एक आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो राइट एंगल ट्रायंगल में क्या करते हैं हम, पाइथागोरस प्रमेय लगा देते हैं, जिसमें ई एफ का square equal to O F का स्क्वायर ओ ई का स्क्वायर। वैल्यूज पुट करेंगे तो Z square is equal to two two five. अब यहाँ पे स्क्वायर रूट करेंगे तो स्क्वायर रूट ले लेंगे टू टू फाइव का, जो कि हमारा कितना होता है फिफ्टीन। तो यहाँ पे आपने तीनों वैल्यू फाइंड की, एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपकी नाइन, आपकी रेम्बस की डायगोनल की बाइसेक्ट की प्रॉपर्टी से वाई की वैल्यू आपकी ट्वेल्व आ गई, ये भी आपकी प्रॉपर्टी यूज़ करके निकलेगी। और यहाँ पर हमने जेड की वैल्यू पाइथागोरस प्रमेय लगा के निकाल ली, तो ये तीनों वैल्यू आपकी आ गई। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, question number ten. Question number ten में आपको दिया हुआ है A B ten centimetre, B D sixteen centimetre और फाइंड करना है ए सी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे ए ओ बी में यूजिंग पाइथागोरस प्रमेय, ए ओ बी में पाइथागोरस प्रमेय लगा रहे हैं, जिसमें हम ओ ए की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। सबसे पहले ओ ए की वैल्यू फाइंड किया तो ओ ए, ओ ए की वैल्यू क्या आई हमारी six centimetre. Here O is a bisector then A O equal to O C. अब ओ बाइसेक्टर है तो ए ओ और ओ सी बराबर होंगे। और ए सी क्या होता है हमारे पास में, ए सी जो है हमारा टोटल, ये क्या है ओ ए और ओ सी से मिलके बना हुआ है। It means six plus six twelve centimetre. तो ए सी की वैल्यू आपकी ट्वेल्व सेंटीमीटर। चलिए इलेवन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे दिया है A B C D is a rhombus, diagonal A C and B D. अब O A B O B A ये आपको रेशो में दिए हैं थ्री रेशो टू, मतलब O A B three X और ओ बी ए एंगल आपका क्या हो गया टू एक्स एंगल हो गया। फाइंड करना है C O D, okay, O C D, O D, O D C. A O B में सबसे पहले हमने देखा कि sum of interior opposite angle क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो O B C, O B C, यहाँ पे ओ बी सी ये आपका बना is equal to O B A, O B A ये angle plus B A C, B A O, B A ये हो गए आपके, ये एंगल्स हो गए इस एंगल के इक्वल में। आपने एक्सटीरियर एंगल्स की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी जिसमें एक्सटीरियर एंगल इक्वल टू क्या होता है आपका sum of two interior angle, वही यहाँ पे पुट कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे 90 degree equal to three x plus two x. अब ये 90 क्यों लिया, क्योंकि आपने प्रॉपर्टी में रीड किया होगा रैम्बस का जो डायगोनल्स होते हैं वो 90 डिग्री बनाते हैं। तो यहाँ पे हमारी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, 18। It means O A B हमारा 3 दिया था, तो three x multiply three multiply eighteen fifty four. O B A thirty six, two x दिया था, टू मल्टीप्लाई एट्टी थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे हम ए ओ बी, अब ये हम ट्राइंगल लेके इसमें ट्राइंगल की प्रॉपर्टी लगा देंगे, sum of all the three angle equal to 180 degree. तो यहाँ से हमारे पास में एंगल ओ निकल आएगा, तो ओ कितना आया 90। अब देखिए जो हमने यहाँ पे वैल्यू 90 पुट की, यहाँ पे आपकी प्रूफ भी हो रही है कि हमने यहाँ पे 90 क्यों पुट किया, क्योंकि ओ कितना है 90 90 डिग्री का बन रहा है। अब हम जानते हैं कि ए ओ बी और सी ओ डी ये दोनों क्या है, पैरेलल हो जाते, मतलब कॉन्ग्रुएंट कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है। रैम्बस की प्रॉपर्टी से ये कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हो गए, तो जितने भी एंगल हैं वो सारे इक्वल होंगे। तो एंगल सी 54, ओ 90 और डी 36। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस जो आपसे पूछा गया था वो आपका आंसर आ गया इसमें, सी का 54, ओ का 90 और डी का 36। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 12। Question number 12 में आपको दिया हुआ है A B C D rhombus, जिसमें A C equal to B C, B C equal to A B, side of rhombus. Equation 1 और इक्वेशन 2 से तीनों साइड इक्वल हो गई। अब यहाँ पे मेजर दिया हुआ है 60 डिग्री का। सिमिलरली हमारा A D equal to B C side of rhombus, तो A D equal to B C, ये हमारी सारी साइड क्या हो जाएंगे, एंगल इक्वल हो जाएंगे। तो B D A C is an equilateral triangle, तो डी ए सी क्या हो जाएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा, जिसमें आपके जो एंगल्स हैं वो कितने हो जाएंगे, 60 60 डिग्री के। अब angle B C A plus D C A, ये आपका बी सी ए और डी सी ए क्या बना रहा है, सी एंगल बना रहा है टोटल। तो ये क्या होगा, 60 प्लस 60 120। ऐसे ही C A B plus C A D, ये आपका कौन सा एंगल बनाएगा, ए एंगल, और 60 प्लस 60 120। तो आपके जो रैम्बस के एंगल पूछे गए थे वो कितने हो गए, 120 डिग्री, 60 डिग्री, 120 डिग्री और 60 डिग्री। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका दिया था, गिवन है रैम्बस है, ए बी डी आपका 40 डिग्री दिया हुआ है, फाइंड करना है B A C, B C D, A D C. We know the diagonal of rhombus intersect at 90। जब डायगोनल इंटरसेक्ट करते हैं तो 90 का आपका एंगल बनता है। तो अब ट्रायंगल की प्रॉपर्टी यूज़ कर लेते हैं हम। तो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे तो क्या होगा, O A plus A O B plus O B A बराबर है one eighty degree. O A B की वैल्यू फाइंड करेंगे, ओ ओ हमारा 90 डिग्री, ओ बी की value 40 degree, it means O A B equal to 50 degree, ये हमारा निकल आया। सेकेंड पॉइंट देखेंगे, D C parallel to A B, D C यहाँ पैरेलल है ए बी से, तो angle D C A equal to angle C A B. Alternate interior angles दोनों इक्वल होते हैं, it means इसकी भी वैल्यू क्या हो गई, 50 डिग्री।
In triangle A D B, A D equal to A B, side of rhombus are equal, equal होते हैं, तो आपका ए डी बी और ए बी डी क्या हो गया, 40 डिग्री, ठीक है। अब ए डी सी क्या है आपका, ए डी सी जो है वो है आपका ए डी बी और सी डी बी का सम, दो एंगल्स का सम है A D C total angle. तो यहाँ पे A D C equal to A D B plus C D B, forty forty degree, eighty degree, तो ए डी सी आपका 80 डिग्री आ गया, बी ए सी आपका कितना आ गया 40 डिग्री। अब थर्ड कंडीशन देख लेते हैं, B C D, B C D B A C equal to A C D होगा और ए सी डी कितना हो जाएगा आपका 50 डिग्री। बी सी डी आपका टू एंगल्स का सम है, कौन से टू एंगल्स का सम है, ए सी डी और ए सी बी, टू एंगल्स का सम है। यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे होंगे, यहाँ पे देख लीजिए डायग्राम में दो एंगल्स का सम, तो दोनों एंगल्स का सम आप कर लेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा आपका 100 डिग्री, 50 प्लस 50 100 डिग्री। तो ये आपके EXERCISE 5B के ऑल क्वेश्चंस के आंसर कंप्लीट हुए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कीजिए। Thank you for watching this video. Next video में नेक्स्ट एक्सरसाइज के क्वेश्चनों के SOLUTION और आंसर देखेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चन और आपको इन वीडियो की मदद से हेल्प मिलेगी आपके अदर क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने में।